सर, कल हिंसा हुई, हमने देखा जिस तरीके तस्वीर है शाह आलम एरिया की, छोटे-छोटे बच्चे थे सात से आठ दस साल के, उनको शायद पता भी नहीं होता धर्म क्या है, फिर भी वो पत्थरबाजी कर रहे थे। लगता नहीं कि इन सब माहौल से सभी का फ्यूचर बिगड़ेगा? कुछ पुलिस पुलिसिया कार्रवाई हुई तो सात आठ साल दस साल के बच्चों को इन सब में घसीटना कितना लाजमी है?
देखिए, जो है गलत गलत है। अब मैं ये नहीं कह सकता कि शाह आलम में ये नौबत क्यों आई, जड़ को देखना पड़ेगा कि आखिर ये झगड़ा फसाद निकला कहाँ से, क्यों निकला। न वहाँ के आगीवानों से इसके बारे में मेरी कोई बातचीत है, न पुलिस अधिकारी से मेरी बातचीत है, इसलिए उस पर किसी तरह का कमेंट मैं नहीं कर सकता। हाँ, ये कह सकता हूँ कि जिसने भी सुलगाया है, जिसने भी किया है, वो गलत किया है।
पुलिस तो ये बोल रही है कि कल परमिशन ही नहीं दी थी कोई कार्यक्रम को, आ, मतलब ज़्यादा भीड़ इकट्ठा हो गई थी, कंट्रोल करने के लिए कुछ डिटेन करने की कोशिश की, उसके बाद
हाँ, परमिशन नहीं था तो उनको बाहर नहीं निकलना चाहिए, इकट्ठा नहीं होना चाहिए। हम तो खुद जो है लोगों से अपील कल भी कर चुके हैं, आज भी करते हैं कि जब तक किसी काम की परमिशन ना हो, हमारे मुल्क का आईन इजाज़त न दे, वो कदम आप ना उठाएं।
आप मानते हैं जिन लोगों ने पुलिस पर पथराव किया उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए?
भाई देखिए, पुलिस का काम है उसको हकीकत मालूम करना कि इसमें सच्चाई क्या है।
नहीं, मान लीजिए कि वीडियो में साफ दिख रहा है, वीडियो में साफ दिख रहा है कि कुछ लोग,
नहीं, अभी कैसे मान ले भाई? देखिए, एक मिनट, एक मिनट, वीडियो वगैरह का कोई एविडेंस नहीं है, कोई पुरावा नहीं है। हम आप खुद अच्छी तरह जानते हैं कि इसमें एडिट भी होता है, बहुत कुछ होता है, समझ गया। इसलिए हम वीडियो पर यकीन नहीं रखते हैं। अब वीडियो की बात आप करेंगे तो मैं बोलना मुनासिब नहीं समझता, मैं बहुत कुछ देख चुका हूं।
ठीक है, मान लेते सर वीडियो की पुष्टि नहीं कर सकते, पर अगर ऐसा हुआ है तो कार्रवाई होनी चाहिए।
या अल्लाह, मैं तो कह रहा हूं कि भाई हुकूमत की जिम्मेदारी है, पुलिस की जिम्मेदारी है कि वो सच्चाई की गहराई तक पहुंचे और जो इसमें दिया सिलाई जलाने वाले हैं उनके खिलाफ कार्रवाई करें। अब ये तो गवर्नमेंट को सोचना चाहिए कि क्यों हो रहा है। और ये भी आप देख लीजिए कि आम जनता नहीं है, पढ़े लिखे लोग ज़्यादा हैं। यहाँ तक कि हमने एक खबर देखी कि आउट ऑफ कंट्री जो यूनिवर्सिटियाँ हैं बड़ी बड़ी, उन सारी यूनिवर्सिटियों के पढ़े हुए लोगों ने इसका विरोध किया है। तो उनसे ज़्यादा हम आप तो उसको समझ नहीं सकते, वो भी तो समझदार हैं। तो जाहिर है कि इसमें कुछ न कुछ तो कमी है जिसकी वजह से पढ़े लिखे लोग और पूरा यूनिवर्सिटी जो है सड़कों पे आ गया है। ये तो गवर्नमेंट को सोचने की बात है।
सर क्या कमी है बताइए, आपको क्या लगता है, कहाँ पर आपको ये लगता है कि
देखिए, लोग जो कमी दिला रहे हैं कि भाई ये जो कानून पास किया गया इसमें भेदभाव है धार्मिक, और हमारा मुल्क जो है ये स्वतंत्र है, समझ गया, और इस पर हमें बड़ा फख्र है। देखिए, हिंदुस्तान के ताल्लुक से कुछ जो अफवाहें फैलाई जाती है कि मुसलमान जो है हिंदुस्तान का ये है वो है वो है, आपको मैं बता दूं कि इस मुल्क से हमें कितना प्यार है। इस मुल्क से हमें उतना ही प्यार है जितना हमको मक्का और मदीना से प्यार है।
और हमारे पैगंबर और हमारे बुज़ुर्गों ने आज से 1400 साल पहले कौम को ये पैगाम दिया है कि मदीना को छोड़कर मक्का अफजल है, और मक्का के बाद पूरी दुनिया में अगर कोई मुल्क सबसे बेहतर है तो वह हिंदुस्तान है।
सर, क्या अन्याय क्या लगता है वो समझाइए, क्योंकि आप बोल रहे हैं कि अन्याय लग रहा है तो एक आदमी कोई आवाज़ देता है तो हजारों की भीड़ उसके साथ जुड़ जाती है, उसको पता नहीं है, इसके बारे में लोग जानते नहीं है, अन्याय कहाँ पर हो रहा है, किस चीज किस चीज़ को लेकर क्या मुद्दा क्या है?
अन्याय यहाँ पर हो रहा है कि जैसे जैसे पहले एनआरसी आसाम के अंदर किया गया, अब उसमें जो है तकरीबन 19 लाख लोग जो है उससे छट गए, छट गए। उसमें जो है फिर देखा हमारी हुकूमत ने कि इसमें तो 12-13 लाख हिंदू हैं, तो फिर उन्होंने सीएबी का एक अलग से जो है सोसा छोड़ा और उसमें ये छोड़ दिया कि भाई पाकिस्तान, बांग्लादेश, अफगानिस्तान से जो हिंदू भाई पीड़ित होके आए हैं उनको जो है हम यहाँ जगह देंगे, मुसलमान का नाम उसमें नहीं लिया। अब मैं अपनी हुकूमत से ये कहना चाहता हूँ कि मुसलमान पीड़ित नहीं है। उसी पाकिस्तान में जो लोग आज़ादी के बाद अपनी मर्ज़ी से पाकिस्तान गए, पाकिस्तान के लोग ऐसे हैं कि उनको जो है मुहाजिर कहते थे, उनकी जायदादों को लुटाते थे, मस्जिदों में बम विस्फोट होता था। तो जिस तरह मान लीजिए कि गैर मुस्लिम वहाँ पीड़ित है तो मुसलमान भी तो पीड़ित है। अच्छा, पाकिस्तान को जाने दीजिए, आप रेंगनिया ले लीजिए, वहाँ मुसलमान पीड़ित हैं, आपने उनको क्यों छूटा रखा? अगर हमारे मुल्क का संविधान इसकी इजाज़त देता है और यकीनन देता है, तो आप ये तीन मुल्क को ही नाम क्यों ले रहे हैं? इस तरह से श्रीलंका, वहाँ से जो तमिल हमारे हिंदू भाई आए, आपने उनको छांट दिया। आखिर श्रीलंका में भी तो धार्मिक हुकूमत है बुद्धिस्ट की, तो वो हिंदू भाई तो पीड़ित हैं, तो उनको आपने क्यों छांट दिया? उनके साथ आपको मोहब्बत नहीं है। लेकिन ये तीन ही मुल्क का नाम लेना, ये जो है कौमवाद को भड़काना।
अच्छा, विरोध के नाम पर हिंसा को कितनी लाजमी मानते हैं आप?
हिंसा तो बिल्कुल हिंसा है, हिंसा तो गलत है। कोई भी विरोध के मार्ग पर जो है हिंसा करे तो हम उसकी कठोर निंदा करते हैं। लेकिन आपको साथ में ये भी सोचना चाहिए कि तीसरा कोई इससे जो है फायदा उठा रहा है। अब वो तीसरा कौन है, ये गवर्नमेंट की जिम्मेदारी है कि उस तीसरे को जो है पकड़े।